नमस्कार, आप देख रहे हैं next9political byte, मैं हूं आपके साथ सिराज। पूर्व चुनाव रणनीतिकार और जन सुराज संगठन के संस्थापक prashant kishor ने एक बड़ी भविष्यवाणी की है। बताते चलें कि आगामी लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के लिए 100 वोट का आंकड़ा पार करना बहुत ही मुश्किल होगा। उन्होंने एक न्यूज चैनल के साथ बातचीत में यह कहा कि इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के 370 सीट तक पहुंचने की संभावना नहीं है। हालांकि वह पश्चिम बंगाल में इस बार भी बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकती हैं। यह पूछे जाने पर कि क्या कांग्रेस इस चुनाव में 100 का आंकड़ा पार कर लेगी, किशोर ने कहा कि उन्हें लोकसभा में कांग्रेस की वर्तमान सीट की संख्या में बड़े बदलाव की संभावना नजर आती है। उन्होंने कहा कि अगर सीट की संख्या 50-55 हो जाए तो इससे देश की राजनीति नहीं बदल जाएगी। मुझे कांग्रेस के लिए चुनाव नतीजों में कोई सकारात्मक बदलाव नहीं दिख रहा है। बड़े बदलाव के लिए कांग्रेस को 100 का आंकड़ा पार करना होगा। किशोर ने कहा, कहा कि हालांकि उन्हें नहीं लगता कि कांग्रेस 100 का आंकड़ा पार करेगी। उन्होंने कहा कि आज की तारीख में यह बहुत मुश्किल है। भाजपा के 370 सीट जीतने के लक्ष्य के बारे में पूछे जाने पर किशोर ने कहा कि भाजपा ने अपने कार्यकर्ताओं के लिए 370 का लक्ष्य रखा है और लोगों को इस 370 के लक्ष्य का सच मान नहीं मानना चाहिए। हर नेता को लक्ष्य तय करने का अधिकार है। यदि वे इसे हासिल कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, यदि नहीं कर पाते हैं तो पार्टी इतना विनम्र होना चाहिए कि वह अपनी गलती को स्वीकार करें। prashant kishor के मुताबिक 2014 के बाद 8-9 चुनाव ऐसे हुए हैं जहां भाजपा अपने तय लक्ष्य हासिल नहीं कर पाई। किशोर ने कहा कि मैं कह सकता हूं कि भाजपा अकेले 370 सीट हासिल नहीं कर सकती, इसकी संभावना करीब करीब जीरो की मानता हूं। अगर यह होता तो मुझे बहुत आश्चर्य होगा। किशोर के अनुसार अगर संदेश खाली जैसी घटना होती है तो निश्चित रूप से वह सत्तारूढ़ दल के लिए चुनाव का कारण बनेगी और उनका मानना है कि भाजपा 2019 में पश्चिम बंगाल में मिली अपनी सीट से नीचे नहीं आएगी। पिछले चुनाव में भाजपा को पश्चिम बंगाल में 18 सीट जो है उस पर जीत हासिल हुई थी। कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के संदर्भ में किशोर ने कहा कि यह यात्रा का समय नहीं है क्योंकि लोकसभा चुनाव बिल्कुल नजदीक है। फिलहाल आगामी लोकसभा चुनाव में कांग्रेस 100 का आंकड़ा पार कर पाएगी या फिर नहीं, इसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।